वहीं एक तरफ ब्रिटेन ने यूक्रेन को काला सागर में रूस की ताकत से सावधान किया, तो दूसरी तरफ रूस की तरफ से खतरनाक Dolphin काला सागर में तैनात किए जाने की खबर है,
जिसकी जानकारी अमेरिकी सैटेलाइट से ली गई कुछ तस्वीरों से सामने आई। ऐसी तस्वीरों के आधार पर कई अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने दावा किया है कि काला सागर में अब रूस की फौज की Dolphin तैनात है। काला सागर में क्राइमिया पर 2014 से ही रूस का कब्जा है। क्राइमिया से दक्षिणी यूक्रेन का तट लगता है, जो रणनीतिक तौर पर रूस के लिए बेहद अहम है। काला सागर में ही रूस ने अपने सबसे खतरनाक और सबसे दमदार जंगी जहाज moskva को भी तैनात किया था, जो पिछले हफ्ते समुद्र में डूब गया था। यूक्रेन ने दावा किया था कि उसकी एक मिसाइल ने moskva को निशाना बनाया, जिसके बाद moskva सैकड़ों रूसी नौसैनिकों के साथ समुद्र में डूब गया था। इससे पहले रूस का एक और जहाज सारातोव भी समुद्र में डूब चुका है, लेकिन दावा है कि रूस की ताकत अब भी काला सागर में कम नहीं हुई है। कई जहाज और कुछ सबमरीन भी काला सागर में तैनात है, लेकिन सबसे खतरनाक बताई जा रही है रूस की फौज से ट्रेनिंग ले चुकी Dolphin,
जो दिखती तो आम Dolphin जैसी ही है, लेकिन होती बेहद खतरनाक है। दावा यह है कि रूस की सेना के लिए काम करने वाली इन Dolphin का सबसे पहला काम होगा दुश्मन की जासूसी करना। अमेरिका की निजी सैटेलाइट कंपनी ने कुछ तस्वीरें जारी कर इसका दावा किया है। ये ऐसी Dolphin है जिन पर वहां की फौज ने वाटरप्रूफ कैमरा बांधा हुआ था। ऐसा कैमरा जिसमें समुद्र में होने वाली हर हलचल को रिकॉर्ड किया जाता है, ताकि दुश्मन की हर चाल पर नजर रखी जा सके। इसके अलावा ये Dolphin इतनी होशियार होती है कि अपने और दुश्मन के जहाज या सबमरीन को आसानी से पहचान सकती है। मतलब ये कि दुश्मन की हलचल का पता चलने पर छुपना भी इन्हें बखूबी आता है। दावा तो ये है कि ऐसी Dolphin समुद्र में बम लगाने या माइंस लगाने में भी माहिर होती है, यानी जब तक दुश्मन को किसी की मौजूदगी का एहसास भी हो तब तक ये Dolphin अपना काम करके निकल सकती है। लेकिन यूक्रेन के लिए खतरा केवल ये Dolphin नहीं है, बल्कि ब्रिटेन का दावा तो ये है कि काला सागर में रूस की 20 से ज्यादा सबमरीन है और जहाजों का ऐसा जाल है कि वहां रूस की ताकत को कम करके आंकना बहुत बड़ी गलती साबित होगी।
खास तौर पर ब्रिटेन ने ये चेतावनी तब दी जब एक दिन पहले ही यूक्रेन ने स्नेक आइलैंड पर कब्जे का दावा किया था। इसके बाद ही दावा किया जाने लगा कि काला सागर में रूस की ताकत कम हुई है। स्नेक आइलैंड को रूस के समुद्र में कम होते दबदबे का सबूत माना जा रहा था। हालांकि रूस की नौसेना ने moskva के डूबने के बाद से ही अपनी मौजूदगी बढ़ा दी थी। खबर है कि जिस जगह पर moskva डूबा उसके पास तो रूस की नौसेना एक बहुत बड़ा ऑपरेशन जहाज का मलबा ढूंढने के लिए चला रही है। हालांकि moskva के मलबे में क्या छिपा है इस पर भी एक बहस छिड़ी हुई है, लेकिन ब्रिटेन ने यूक्रेन को दो टूक कहा है कि moskva के डूबने को रूस की कमजोरी समझना बड़ी चूक साबित हो सकती है। खास बात यह है कि मारियुपोल, बर्दियांस्क और खैरसोन जैसे रूस के बड़े टारगेट काला सागर से लगने वाली यूक्रेन की सीमा पर ही है।